आज में बना रही हूं दल्य और आप देख सकते हो मतर है और मेरे पांस ना दो पालक के पत्ते रह गए थे तो वीडियो को मैं खदम कर दल्य बनाने के लिए मैंने यह पेयाज और मिर्चिप इसमें लेशन में नहीं डालती हूं अगर आपको डालना हूं तो डाल सकते हो यह दल्या बनाने यह कम है बता हूँ प्याज और मिर्ची और जीरा में ने डालके रखा है अलू नहीं खाते हैं बट कम डालती हूँ अलू अलू भी ना और अलू को छोड़के सारे ग्रीन वेजिटेबल से हाँ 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 दल्या खराब लगती है मैं इस तरीगे से बनाती हूँ तो विडियो उल्टा हुआ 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 है टमाटर भी तिन लिया मैं तो देखो मेरा दल्या बनता कैसी लोग बूलते हैं दल्या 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 बिल्की टेस्टी बनता हुआ है बाल और दल्या दोलों को भीगाते रखा है श्मिक्स दाल है और दल्या है जब सब्जी पकने आधी पकेगे जबने इसको डालेंगे तमाटर भी डाल दिया जूम करके अपको दिखा रहे हैं कि तमाटर और नमक और हल्दी कुछ भी नहीं डाला है गाने अब इसको भुन्ये देती हूँ थोड़े दल्या डाल दिया एक दल्या दालता है क्योंकि श और जितना चाहें इतना ग्रीन वेजटेबल्स करेला और रेला को छोड़ देने इसको अच्छी से मिक्स करती हूँ यह रहा दल्या और इसमें एक पैकेट से मैजी मासला डालेंगे किछी गाना चल रहा भजन चल रहा है थोड़ा सा डिस्टरप होता हो अगर निजसको आपको कानों में मेरी बाते जा सकते ऐसे मिक्स कर देना इसको अच्छे से मिक्स कर दिये आप आपको लिक्विट खाना है तो ध्यादा डालो और ज्यादा लिक्विट नहीं रहेंगे ज्यादा लिक्विड ऐसे हो जाएगा फिछोड़ी टाइप में हो जाएगा लेकिन यह दलिया है यह थोड़ा और पानी डालूंगे इसमें पूरा पानी में डाल रेते हैं और इसमें मेरा दलिया बनके रेडी होगे अब इसमें सिर्फ मुझे खी का तड़का देना है अधर यह है आपको प्लीज पसंद है तो कमेंट करना लाइक से